हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल NS1 classes पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम झारखंड की जनजातियां पढ़ने वाले हैं। मुझे पता है कि बहुत दिनों से जो क्लासेस हैं वो रुकी हुई थी, क्योंकि मेरा भी जो है एग्ज़ाम चल रहा था, ठीक है, तो इसके वजह से मैं क्लास नहीं ले पा रही थी, लेकिन अब से जो है आपकी क्लास वो रेगुलर चलेंगी, ठीक है। तो इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, झारखंड की जनजातियाँ। तो अभी जो है केवल अभी हम इसका एक सामान्य जो जानकारी होता है, सामान्य जानकारी, ठीक है, उसे हम पढ़ेंगे। बाकी जो है अलग-अलग तरीके से, जैसे कि संथाल हो गया, उरांव हो गया, मुंडा हो गया, हो हो गया, इसको फिर हम बाद में सेपरेट सेपरेट करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप हेडिंग बनाइएगा मेरे साथ में, झारखंड की जनजातियाँ। इसका कलर एक बार हम चेंज कर लेते हैं। चलिए, हेडिंग क्या बनाना है, झारखंड की जनजातियाँ, ठीक है। और जैसे कि मैं आपको पढ़ा रही हूँ ये, तो आपको इसका जो पीडीएफ है, इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, या कह सकते हैं एक क्लास नोट्स जो है वो आपको कहाँ मिलेगी, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जिसका नाम क्या है, तो NS1 classes के नाम से, ठीक है। वहाँ जाके आप इसे कलेक्ट कर सकते हैं। तो हेडिंग क्या हमने बनाया, झारखंड की जनजातियाँ। जनजाति हम किसे कहते हैं, तो कुछ ऐसे लोग जो अपने सभ्यता के प्रभाव से वंचित रहकर, यानी कि अपने सभ्यता को वो जानते नहीं कि हमें आगे करना क्या है, बाकी वो क्या करते हैं कि अपने प्राकृतिक वातावरण के अनुचित ही अपने आप को ढाल लेते हैं, ठीक है। जैसे अपनी रहन सहन, अपनी रहन सहन की पद्धति, भाषा, ठीक है, खान पान, खान पान, अपने संस्कारों को और व्यवसायों को, और व्यवसायों को किसके अनुरूप ढाल लेते हैं, तो वहाँ की जो प्राकृतिक वातावरण होती है उसके अनुरूप वो अपने आप को ढाल लेते हैं, ठीक है। तो ये होती है जनजातियाँ। अब बात करते हैं कि झारखंड में जो जनजातियों का वास है वो कब से चला आ रहा है, तो ये पूरा पाषाण काल से चला आ रहा है, पूरा पाषाण काल से, पूरा आप या, या तो आप लिख सकते हैं इसमें कि पूरा पाषाण काल से झारखंड में, झारखंड में जनजातियों का जनजातियों का वास रहा है, वास रहा है, ठीक है। यानी कि झारखंड में जो जनजातियां हैं वो बहुत पहले से ही यहाँ पे रह रही है, ठीक है। चलिए, हो सकता है शायद आपको ये वाइट वाला दिख रहा है कि नहीं, पता नहीं। अगर नहीं दिख रहा होगा तो बाद में आप कमेंट कर दीजिएगा कि ये नहीं दिख रहा, तो बात अगले क्लास से मैं इसे चेंज कर दूंगी, ठीक है। तो बात करते हैं झारखंड में कितने प्रकार की जनजातियां पाई जाती है। तो झारखंड में कुल बत्तीस प्रकार की जनजातियां पाई जाती है। कितने प्रकार की जनजातियां पाई जाती है? बत्तीस प्रकार की, ठीक है। जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या किसकी किसकी है? सर्वाधिक जनसंख्या वाले जनजातियां कौन कौन सी हैं? तो पहला क्या है? संथाल, उरांव, मुंडा और हो, ठीक है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले जनजातियां कौन कौन सी है? संथाल, उरांव, मुंडा और हो, ठीक है। अब ये जो बत्तीस प्रकार की जो जनजातियां हैं इसे हम एक बार देख लेते हैं कि जो बत्तीस जनजातियां वो कौन कौन सी हैं। बत्तीस प्रकार की जनजातियां, बत्तीस प्रकार की जनजातियां, ठीक है। तो आप इसे हेडिंग बना लीजिएगा। चलिए, पहला नंबर किसका है? तो पहला नंबर है असुर, ठीक है। दूसरा बैगा, तीसरा बंजारा। लिखते जाइएगा मेरे साथ साथ में, अभी हम बत्तीसों को अभी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। बथुड़ी, बेदिया, भूमिज, बिंझिया, बिरहोर। बिरहोर तो आपने सुना ही होगा। इसमें बहुत सी ऐसी जनजातियां हैं जिसके बारे में आपने सुना होगा। अगल बगल घर जो वातावरण हम लोग का जो गांव घर है उसमें बहुत से लोगों ने आपने सुना होगा, जैसे एक लोहार हो गया वो सब हो जाता है, फिर बिरहोर लोग होते हैं, ठीक है, भूमिज जो होते हैं आपने सुना होगा इनका नाम, ठीक है। और कुछ कुछ जो है वो हमने भी कभी कभी नहीं सुना है, ठीक है। बिरजिया, चेरो, ये दस हो गए, ठीक है। ग्यारहवां क्या? तो चीक बड़ाइक, चीक बड़ाइक, गोंड, गोंडाइत, हो, करमाली, ये भी आपने सुना होगा, खड़िया, खरवार, खोंड, किसान, इसे ही नगेसिया भी कहा जाता है, ठीक है, नगेसिया। ट्वेंटी पे लिखिए कोरा, कोरवा, लोहरा, वही जो हमने अभी आपको बताया था, क्या लोहार जो मैंने आपको बताया था ना अभी, ठीक है, लोहरा, महली, ये भी आपने सुना होगा, माल पहाड़िया, माल पहाड़िया, ठीक है, मुंडा, उरांव, पहरिया या परहिया, ये दोनों लिखा रहता है बुक पे, ठीक है। उसके बाद संथाल, सत्ताईस नंबर पे लिखिए सौरिया पहाड़िया, सौरिया पहाड़िया, सबर, कंवर, कोल, ठीक है। कितना हो गया? अरे मैंने फिर से एक ही नंबरिंग दे दिया ना, सत्ताईस अट्ठाईस, एक मिनट, कहाँ मेरा दिमाग रहता है, एक मिनट, अट्ठाईस, तीस, इकतीस और बत्तीस, ठीक है, चलिए सही हो गया। तो ये जो है वो बत्तीस प्रकार की जनजातियां हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि मैं आपको यहाँ पे एक बार लिख देती हूँ, ठीक है, बत्तीस प्रकार की जनजातियाँ, जिसमें क्या है ना कि चौबीस जो जनजातियाँ हैं, चौबीस जनजातियाँ वो प्रमुख श्रेणी में आती हैं, चौबीस जनजातियाँ प्रमुख श्रेणी में आती हैं, ठीक है। जबकि आठ जो जनजाति है या आठ जनजातियाँ जो हैं वो क्या है, तो आदिम जनजातियाँ हैं, आदिम जनजातियाँ हैं। अब इसमें आठों में कौन कौन से हैं, तो पहला है असुर, बिरहोर, बिरजिया, कोरवा, माल पहाड़िया, माल पहाड़िया, परिया, सौरिया पहाड़िया, सौरिया पहाड़िया और सबर, ठीक है। कौन कौन से हुए? असुर, बिरहोर, बिरजिया, कोरवा, माल पहाड़िया, परहिया, सौरिया पहाड़िया और सबर, कुल आठ हो गए, ठीक है। चौबीस क्या है? तो चौबीस प्रमुख श्रेणी के जनजाति हैं, जबकि आठ जनजातियां क्या है? तो आदिम जनजाति है, जिसमें असुर के बारे आपको हर बार एग्जाम में क्या होता है तो पूछा जाता है, ठीक है। ये तो हमने पढ़ लिया कि झारखंड में कुल बत्तीस प्रकार की जनजातियां हैं, जिसमें चौबीस जनजाति प्रमुख श्रेणी की है और आठ जनजाति क्या है तो आदिम जनजाति है। अब इसमें बात करते हैं हम लोग क्या, तो जनजातियों का वर्गीकरण। किसके बारे में हम बात करेंगे? जनजातियों का वर्गीकरण। तो आप हेडिंग बना लीजिएगा, ठीक है। हम इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं क्योंकि हेडिंग का कलर थोड़ा अलग रहेगा तो हेडिंग पहचानने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये तो दिख ही नहीं रहा, एक मिनट। जनजातियों का वर्गीकरण, ठीक है। जनजातियों का वर्गीकरण हमने दो तरीके से किया है, क्या? तो पहला प्रजातीय समूह के आधार पर, प्रजातीय पहला क्या हो जाएगा तो प्रजातीय समूह के आधार पर, प्रजातीय समूह के आधार पर, आधार पर, और दूसरा हो जाएगा क्या तो आर्थिक क्रियाकलाप के आधार पर, आर्थिक क्रियाकलाप के आधार पर, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसके बारे, तो प्रजातीय समूह के आधार पर। तो इसके आधार पर भी तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो आप ये दोनों को लिखिए, ठीक है। और पहला नंबर पे हेडिंग बनाएगा क्या, प्रजातीय समूह के आधार पर, प्रजातीय समूह के आधार पर, ठीक है। तो प्रजातीय समूह के आधार पर तीन भागों में किसमें किसमें बांटा गया है, तो आपने सुना होगा एक प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, ठीक है। दूसरा क्या तो ऑस्ट्रेलाइड, ऑस्ट्रेलाइड, या इसे ही लिख सकते हैं क्या, प्री द्रविडियन, प्री द्रविडियन, ठीक है। और तीसरा क्या हो जाएगा तो द्रविडियन हो जाएगा, तीसरा क्या हो जाएगा द्रविडियन। तो जैसे प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है तो इसमें कौन कौन सी जनजातियां आती हैं, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। तो ये पहला किसका है, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड का, ठीक है। तो इसमें कौन कौन सी जनजातियां आती है, संथाल, ठीक है, संथाल, हो, लोहरा या लोहार। फोर्थ में क्या आएगा? खड़िया। फाइव में क्या जाएगा? तो भूमिज। सिक्स में माल पहाड़िया, माल पहाड़िया। सेवेंथ में क्या? कोरा। एट में क्या हो जाएगा? तो सौरिया पहाड़िया, सौरिया पहाड़िया। नाइन्थ में क्या हो जाएगा? परहिया। टेंथ में कोरवा, फिर असुर, असुर, उसके बाद बिरहोर, और एक लास्ट बच जाता है कौन सा? तो सबर। कौन सा? सबर, ठीक है। तो ये है किसका? तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड का, ठीक है। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलाइड या प्री द्रविडियन का, तो इसमें कौन कौन सी जनजाति आती है? तो मुंडा आती है पहला, और दूसरा करमाली, मुंडा और दूसरा करमाली। बात करते हैं द्रविडियन की, तो द्रविडियन में कौन कौन से आते हैं जनजातियाँ? उरांव, ठीक है, दूसरा खरवार, उरांव, खरवार, महली, गोंड, महली, गोंड, चेरो, चीक बड़ाइक, चीक बड़ाइक, ठीक है, गोंडाइत, गोंडाइत, बिरजिया, बिरजिया, बैगा, बथुड़ी, बथुड़ी, किसान। इसका मैंने एक और नाम आपको बताया था, क्या? तो बिरज, सॉरी नगेसिया। क्या नाम बताया था मैंने इसका? नगेसिया, ठीक है। ट्वेल्थ में लिखिएगा बिंझिया, बिंझिया, ठीक है, और एक लिख लीजिए बेदिया। तो ये थी किसकी? प्रोटोस्ट्रेलाइड की, ये प्री द्रविडियन और ये द्रविडियन, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आ गई। तो ये थी किसके आधार पर? तो ये प्रजातीय समूह के आधार पर थी, प्रजातीय समूह के आधार पर। अब हम बात करते हैं आर्थिक क्रियाकलाप के आधार पर, यानी कि उनके जो क्या-क्या वो पेशे को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर आर्थिक क्रियाकलाप, आर्थिक क्रियाकलाप के आधार पर, यानी कि उनका जो पेशा है उसके आधार पर हमने जनजातियों को कितने भागों में बांटा है, तो उसके आधार पर हमने जनजातियों को कुल चार भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है? कुल चार भागों में, ठीक है। तो पहला क्या है? शिकारी समूह, जो लोग शिकार करते हैं, शिकारी समूह, ठीक है। दूसरा हो जाएगा स्थानांतरित कृषि, स्थानांतरित कृषि, जो लोग घूम घूम के जो खेती करते हैं, ठीक है। तीसरा हो गया क्या? साधारण कारीगर, साधारण कारीगर, जो लोग नॉर्मली क्या है, छोटे मोटे जो कारीगर हुआ करते हैं, ठीक है। और चौथा है आपका अस्थायी कृषक, जो एक जगह रह के क्या करते हैं, तो खेती करते हैं। शिकारी समूह में किसका किसका नाम आएगा, कौन कौन सी जनजातियां आएगी, तो बिरहोर, असुर और कोरवा, बिरहोर, असुर और कोरवा। स्थानांतरित कृषि में क्या क्या आएगा, तो सौरिया पहाड़िया, सौरिया पहाड़िया, ठीक है। साधारण कारीगर में कौन कौन सी जनजातियां आएंगी, तो महली, दूसरा करमाली, ठीक है, चीक बड़ाइक, और चौथा हो जाएगा क्या, तो लोहरा, ठीक है। अस्थायी कृषक में किसका किसका नाम आएगा, तो एक तो पहला बात संथाल जनजाति आएगी, दूसरा मुंडा, तीसरा उरांव, और चौथा क्या हो जाएगा, तो भूमिज। चौथा क्या हो जाएगा, भूमिज। तो हमने जनजातियों का जो वर्गीकरण किया वो दो आधारों पे हमने किया, किसमें किसमें, तो एक प्रजातीय समूह के आधार पर और दूसरा आर्थिक क्रियाकलाप के आधार पर, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि झारखंड में जनजातियों की कुल जनसंख्या कितनी है, ठीक है। झारखंड में जनजातियों की कुल जनसंख्या कितनी है, तो 2011 के जनगणना के अनुसार आप लिख सकते हैं, 2011 के जनगणना के अनुसार, जनगणना के अनुसार झारखंड में, झारखंड में जनजातियों की कुल जनसंख्या, जनजातियों की कुल जनसंख्या कुल जनसंख्या कितनी है? तो छियासी छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस, ठीक है, छियासी लाख पैंतालीस हजार बयालीस। यह राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत है। राज्य की कुल जनसंख्या का छब्बीस पॉइंट दो प्रतिशत है। जबकि अगर बात करें हम केवल आदिम जनजातियों की जनसंख्या का, तो आप लिख सकते हैं, सीधा लिखिए आप कि 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड में झारखंड में आदिम जनजातियों की कुल जनसंख्या, वो चीज़ मैंने पूरा नहीं लिखा, मैंने आपको यह कह दिया कि आपको इस तरह लिखना है। लिखना क्या है कि 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड में आदिम जनजातियों की कुल जनसंख्या, आदिम जनजातियों की कुल जनसंख्या, कुल जनसंख्या तो कितना है? तो एक लाख बानवे हजार चार सौ पच्चीस, एक लाख बानवे हजार चार सौ पच्चीस। और बात करें कि यह राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, तो जीरो पॉइंट सात दो प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? तो जीरो पॉइंट सात दो प्रतिशत है, ठीक है। बात करते हैं झारखंड की जो जनजातीय समाज है वो कैसी है, तो वो पितृसत्तात्मक है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे पिता के वंश से ही क्या होता है कि जैसे अभी हम लोग अपने पापा का सरनेम जो है वो यूज़ करते हैं, ठीक है, उसी तरह जो जनजातियों में जो होता है उसी तरह से होता है, ठीक है। यहाँ की जो जनजातियाँ होती हैं या झारखंड की जनजातियों में जो परिवार की व्यवस्था है वो कैसी है, तो वो एकल व्यवस्था है, एकल परिवार व्यवस्था, ठीक है, एकल परिवार की व्यवस्था, ठीक है। तो अगर परिवार है तो उस तरह के गोत्र भी पाए जाएंगे। तो झारखंड में विभिन्न प्रकार के गोत्र पाए जाते हैं और इस गोत्र को ही क्या कहा जाता है, तो किली, किली, कुंदा और पारी के नाम से जाना जाता है। किली, कुंदा और पारी इत्यादि नामों से जाना जाता है गोत्र को ही, ठीक है। तो अगर इसी में अगर बात किया जाए कि जैसे गोत्र जो होता है, जैसे कि किसी किसी का गोत्र क्या होता है, किन्हीं लोगों का, किसी का कश कच्छप होता है जो कछुआ बोलते हैं, ठीक है। और बहुत सारे लोग होते हैं जिनका जो गोत्र है, कभी किसी का आ, कुछ पक्षी में, जैसे कि एक बाज पक्षी है उसको वो गोत्र होता है, या तो फिर नाग वो होता है, ठीक है। तो उसी तरीके से सबका एक प्रतीक चिन्ह होता है जिसे क्या कहा जाता है, टोटम कहा जाता है। क्या कहा जाता है, टोटम, ठीक है। आ, लिख सकते हैं आप कि गोत्र।
या लिख सकते हैं आप, मैं मैं आपको बोल देती हूँ, ठीक है, आप लिखिए कि इन जनजातियों के गोत्र का, ठीक है, इन जनजातियों के गोत्र का एक प्रतीक चिन्ह होता है, एक प्रतीक चिन्ह होता है, चिन्ह होता है, जिसे क्या कहा जाता है, तो टोटम कहा जाता है। क्या कहते हैं उसे, टोटम कहते हैं, ठीक है। एक नोट बना के लिखिएगा आप, एक मिनट, इसका कलर जरा चेंज कर लेते हैं तो फिर पता चलेगा। नोट बना के आप लिख सकते हैं क्या कि पहाड़िया जनजातियों में, पहाड़िया जनजाति में या जनजातियों में गोत्र की व्यवस्था, गोत्र की व्यवस्था नहीं पाई जाती, गोत्र की व्यवस्था नहीं पाई जाती, ठीक है। कौन सी जनजाति में, तो पहाड़िया जनजाति में, ठीक है। देखिए इन जनजातियों में क्या होता है, या जो झारखंड की जो जनजातियां हैं, ठीक है, वहाँ पे विवाह संबंधी जो कार्य होते हैं वो कौन करवाते हैं, तो पुजारी करवाते हैं। हमारे यहाँ पे कौन करवाते हैं, जैसे विवाह हो गया या विवाह संबंधी जो कार्यक्रम है वो कौन करवाते हैं, तो हमारे यहाँ पंडित ये सब करवाते हैं, ठीक है। और जो जनजातियों में क्या होता है कि यहाँ पर विवाह संबंधी कार्यक्रम जो है वो किसके द्वारा संपन्न कराया जाता है, तो पुजारी के द्वारा। किसके द्वारा संपन्न कराया जाता है, पुजारी के द्वारा। इसी पुजारी को और कौन कौन से नामों से जाना जाता है, तो पाहन और देउरी, पाहन और देउरी इत्यादि नामों से जाना जाता है, ठीक है। देखिए पहले क्या था कि आ, किसी भी क्षेत्र में या किसी भी स्टेट में जो पहले होता था क्या कि पहले बाल विवाह की जो प्रथा थी वो बहुत ही मतलब प्रचलन में थी, अभी तो हट ही गया है। तो होता क्या है कि जैसे कुछ कुछ जनजातियां जो है वो बहुत ही पिछड़ी हुई है, ठीक है। तो पिछड़े होने की वजह से क्या होता है कि उनमें अभी थोड़ा सा डेवलपमेंट नहीं है, इसके वजह से वहाँ क्या होता है कि बाल विवाह हो जाता है। लेकिन झारखंड में जो जनजातियाँ हैं वहाँ बाल विवाह एक में क्या है तो प्रतिबंध है, ठीक है, वहाँ पे बाल विवाह ना के बराबर है, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं स्टेटमेंट में क्या कि झारखंड की जनजातियों में बाल विवाह की प्रथा नहीं पाई जाती, ठीक है। झारखंड में जनजातियों में कुछ प्रमुख संस्थाएं होती हैं, जैसे आपने कभी अगर पढ़ा होगा बुक ये सब में तो आपने देखा होगा कि आपको लिखा मिलेगा कहीं अखरा, क्या लिखने को मिल सकता है, अखरा। तो यह एक तरह का पंचायत स्थल होता है, जो अखरा होता है वह एक प्रकार का पंचायत स्थल होता है, या तो आप लिख सकते हैं क्या, नृत्य का मैदान।
नृत्य का मैदान, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं? अखरा। दूसरा क्या है? सरना। तो सरना क्या है? तो एक तरह का पूजा स्थल है। जिस तरह हमारे यहाँ क्या होती है? तो मंदिर होती है, उसी तरह से उनका क्या होता है? सरना होता है, ठीक है। और वो लोग क्या करते हैं? सरना धर्म को ही मानते हैं, ठीक है। वहाँ पे एक तरह से प्रकृति की पूजा की जाती है। जिस तरह की आपका जो कर्मा हो गया उसमें क्या किया जाता है? प्रकृति की ना पूजा की जाती है, ठीक है। आ, तीसरा आप देख सकते हैं क्या? युवा गृह। युवा गृह का मतलब क्या? यह एक तरह का ट्रेनिंग सेंटर होता है, ठीक है। शिक्षण प्रशिक्षण, शिक्षण प्रशिक्षण हेतु संस्था, शिक्षण प्रशिक्षण हेतु संस्था, ठीक है। तो इतनी सारी बातें आपको याद रखनी है, थोड़ा और है उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा आपका, ठीक है। मैंने आपको बताया क्या कि वो लोग क्या करते हैं, तो सरना धर्म को मानते हैं। जो झारखंड की जो जनजातियां हैं वो कौन से धर्म को मानती है? सरना धर्म को मानती है, जिसमें क्या होता है? तो प्रकृति की पूजा की जाती है, विशेष रूप से प्रकृति की पूजा की जाती है, ठीक है। अधिकांश जो जनजातियां हैं वो देवता के रूप में किसकी पूजा करती है? तो सूर्य देवता की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है मुख्य रूप से? तो सूर्य देवता की यहाँ पे पूजा की जाती है झारखंड की जनजातियों के द्वारा, ठीक है। अब बात है एक और है थोड़ा सा कि जैसे कि हम कभी भी अगर मार्केट की ओर जाते हैं कुछ सामान की खरीद बिक्री करने के लिए तो उसे हम मार्केट या बाजार कहते हैं, ठीक है। लेकिन जो जनजातियाँ होती है वो उसे क्या कहती है? तो खरीद बिक्री के स्थान को वो लोग हाट कहते हैं। क्या कहते हैं? हाट कहते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि जनजातियों द्वारा, जनजातियों द्वारा खरीद बिक्री के स्थान को, खरीद बिक्री के स्थान को, के स्थान को क्या कहा जाता है? हाट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाट, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा तो आज नहीं था, ठीक है। मैंने आपको बताया क्या कि आपको थोड़ा सा मैंने आपको एक सामान्य जानकारी दिया किसके बारे, तो जनजातियों के बारे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि विशेष रूप से हम एक प्रॉपर तरीके से क्या करेंगे, तो अलग-अलग जनजातियों के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे सबसे शुरू में हम पढ़ेंगे संथाल के बारे, फिर उरांव के बारे, ठीक है, उसके बाद मुंडा हो, इसी तरह करते करते जो है हम सभी जनजातियों के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। जितनी भी हमारी बत्तीस प्रकार की जो जनजातियां भी हमने देखी वो सारी चीज़ों को हम कंप्लीट करेंगे रेगुलर क्लासेस के दौरान, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे हो, अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर किया कीजिए ताकि और भी लोग जो है हमारे साथ जुड़ पाएँ, ठीक है। और इसका जो पीडीएफ है, मैंने आपको पहले ही बताया, इसका जो पीडीएफ है वो कहाँ मिलेगा, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। जिनको नहीं पता है उन वो जान ले कि हमारा टेलीग्राम चैनल क्या है, तो NS1 classes के नाम से, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.